दोस्तों रेलवे ने एक और बॉम्ब फोड़ दिया है। ये पहला वाला आप लोगों का एग्जाम Calendar है जिन्होंने बताया था कि हम लोग कौन से डेट को कौन सा एग्जाम लेंगे। दोस्तों इन तीनों में Change हो चुका है। ALP पहले होने वाला था 25 नवंबर से 29 नवंबर, नया नोटिस आया, रिवाइज नोटिस, अभी भी दोस्तों 25 नवंबर से 29 नवंबर ही होगा। लेकिन दोस्तों जो RPF एसआई पहले 2 दिसंबर से 5 दिसंबर होने वाला था, अब वो 2 दिसंबर से 12 दिसंबर तक चलेगा। जो टेक्नीशियन पहले 16 दिसंबर से 26 दिसंबर तक होने वाला था, अब वो 18 दिसंबर से होगा, ना कि 16 से, और 29 दिसंबर तक चलेगा। जो आरआरबी जेई 6 दिसंबर से होने वाला था, अब उन बच्चों को एक्स्ट्रा टाइम मिल गया है, अब वो 13 दिसंबर से 17 दिसंबर तक होगा। तो ये छोटा सा नोटिफिकेशन था, इसकी जानकारी मैंने आपको दे दी। इसकी पीडीएफ भी मैं Telegram चैनल पे डाल दूंगा, तो ज्यादा समय वेस्ट मत करो, बस अपनी पढ़ाई पे लगो। आपको अपने एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। सुबह 10 बजे और शाम को 4 बजे फ्री क्लास में जुड़ना ना भूले। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।